आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi students, our question is the feet with two toes forming cloven hoof is seen in. अगर हम बात करते हैं आपके क्लोवन हुप की, तो जो क्लोवन हुप होते हैं ये आपके क्या होते हैं, ये आपके एक तरह के क्लेफ्ट हुप होते हैं। और अगर हम बात करते हैं आपके, ये हमें किसके अंदर देखने को मिलते हैं, ये जो आपके हुप होते हैं, ये जो आपके हुप होते हैं ये आपके स्प्लिट होते हैं किसके अंदर, टू टोइज के अंदर, जैसे हमारे क्वेश्चन में मेंशन्ड है। तो आपका ये हमें किस में देखने को मिलता है, हॉर्स के अंदर, एलिफेंट के अंदर, सिप के अंदर या जेबरा के अंदर। तो अगर हम बात करते हैं आपके पर्टिकुलरली जो आपके ये क्लोवन हुक होते हैं ये हमें देखने को मिलते हैं मैमल्स जो आपके होते हैं। अब मैमल्स जैसे कि हम बात कर सकते हैं आपके कैटल होते हैं या आपके डियर होते हैं या आपके हम बात कर सकते हैं जैसे कि हमें गोट्स एंड सिप्स में देखने को मिलते हैं। तो आपका जो ऑप्शन नंबर सी है वो आपका इन एग्जांपल्स में से मैचिंग है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। क्योंकि जनरली आपके जो मैमल्स होते हैं उनमें हमें क्या देखने को मिलता है, जो फिट होता है इनका, इनका टू टोइज के साथ देखने को मिलता है जो फॉर्म करता है क्लोवन हुक। अब अगर हम बात करते हैं तो आपके जो मैमेलियन आपका एक तरह का ऑर्डर होता है, जब हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो इनमें जो आपका आर्टियोडेक्टाइला होता है, आर्टियोडेक्टाइला, इसमें हमें ये पर्टिकुलर फीचर देखने को मिलता है। With this thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।